आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं इमाचल प्रदेश के एक प्राचीन गाउं के बारे में जो देश का पहला हेरिटेज विलेज है आखिर यहां ऐसी क्या खास बात है जिसके कारण इसे प्रदेश सरकार ने हेरिटेज विलेज गोशित किया जानेंगे हम इस वीडियो में तो वीडियो को अंद तक देखें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें हिमाचल प्रदेश एक पहाड़ी राज्य है जहां कई ऐसे स्थान है जो अपनी खूब सूर्ती से आम लोगों को आकरशित करते हैं हिमाचल का प्रागपूर गरली भी एक ऐसा स्थान है जो किसी को भी अकरशित करने में शक्षम है प्रागपूर हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा जिले में स्थित एक गाउं है जो कूश्चूरत वादियों के बीच लगबग 2000 फुट की उंचाई पर स्थित है दौलादार शेनी की छाया में रहते हुए और लगबग तीन श्ताबदियों पहले विक्सित प्रागपूर गाउं के निकटवर्ती गाउं गरली के साथ 9 दिसंबर 1997 को राज्य सरकार की एक अधिसूचना के अनुसार विरासत गाउं के रूप में अधिसूचित किया गया सम्विधान के अनुसार भारत और पंचायती राज का दिनियम प्रागपूर गाउं का प्रशासन सरपंच द्वारा किया जाता है जो गाउं का प्रतिनिधी है ब्रेटिश काल में विक्सित हुआ यह गाउं स्मृद इतिहास और संस्कृती का अक्ष है प्रागपूर की स्थापना सोलवी श्ताबदी के अंत में जस्वाँ शाही परिवार की राजकुमारी प्रागदेई की याद में पेटी अल्स द्वारा की गई थी प्रागपूर का क्षेत्र जस्वाँ की रियासत का हिस्सा था यहां के भवनों की अद्वुत नकाशी यहां की गलियां अलग युग में ले जाती है बताया जाता है कि प्रागपुर गाओं की स्थापना तीन सदी पहले हुई थी यहां पर अभी भी वही अपरिवर्तित दुकाने, कोबला स्टोन सरकें, पुराने पानी के टैंक और मिट्टी स्लेट से बने हुए घर मौजूद है क्ले की तरह के गेरों और हवेलियों से सजी संकरी सरकें, क्षेत्र के वृद्ध करिशमे का संकेत है यहां के भवनों की अद्भुत नकाशी, यहां की गलियां बानो एक अलग दुनिया में ले जाती है यहां पर एक एतिहासिक तालाब बाजार के मद्दे में सित है अपनी इसी अनोठी बास्तुकला और काचीन सुंदरता के कारण, हिमाचिल प्रदेश की राज्य सरकार ने दिसंबर 1997 में प्रागपूर को देश का पहला हैरिटेज विलेज गोशित किया था प्राग का अर्थ है पूर्ण और प्रागपूर का अर्थ है पराग से भरा हुआ जो वसंत में खिलने के साथ क्षित्र का सही डंग से वर्णन करता है प्रागपूर के साथ गरली का नजदी की गाउं हेटेज जोन का हिस्सा है जजिस कोट एक रिजॉर्ट है जो वास्तुकला की विशिष्ट एंगलो इंडियन शैली में बनाया गया है यह 12 एकट के हेरनों में खड़ा है और गाउं के कोर और ताल से थोड़ी दूर है 1918 में बनाये गए जजिस कोट के अलावा श्री लाल ने अपने 300 साल पुराने पैत्रिक गर को बहाल कर दिया है हेर्टेज विलेज प्रागपूर के भीतर दर्शनीय स्थल 1931 में प्रागपूर के एक रईस द्वारा निर्मित लाला रेरुमल की हवेली है जिसमें एक मुगल शैली का बगीचा, तुखी छत और एक बड़ा जल बंडार है बुटेल मंदीर, चोंजर हवेली, सूध कुलों के आंगन, एक प्राचीन शक्ती मंदीर और अठियाला या सार्वजनिक मंच इस विरासत का गौरव है बाजार में पारंपरिक ट्रिंकेट और क्योरियोस बेचने वाले कई सिल्वर स्मित है गाउं अपने कुटीर उद्योग के लिए जाना जाता है खित्र के निवासी जदातर शिल्फकार टोकरी बनाने वाले मक बधिर, चित्रकार, संगीतकार और दरजी है एक हाथ से बने हुए कंबल, शॉल और हाथ से प्रिंट वाले कपड़े खरेड़ सकते है धरोहर गाउं प्रागपुर गरली से बॉलिगुड के कई प्रसिद्ध फिल्मी सितारों का भी लगाव है फिल्मों की शूटिंग के मद्दे नजर, यहां कई नामी बॉलिगुड सितारे आ चुके हैं और इस स्थान को शूटिंग के लिए बहतरीन माना है पिछले कुछ समय में यहां कई फिल्मों, विज्यापनों और एल्बम की शूटिंग हुई है वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और भी जानकारियों के साथ अगली वीडियो में आएंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें